Hello everyone, welcome to Sleepy Classes. Guys कैसे हैं आप सब? होपफुली आप अपने घर में सब अच्छे होंगे। तो गाइस अच्छे रहिए, ध्यान रखिए अपना। एंड गाइस आज हम डिस्कस करेंगे GEOGRAPHY मॉड्यूल 14 एंड आज का जो हमारा सेशन रहेगा WINDS पर रहेगा, ठीक है जी। And WINDS and jet stream हम कवर करेंगे आज वाले सेशन में। गाइस प्रीवियस सेशन मॉड्यूल 13 में हमने कवर किया था WINDS। बेसिकली आज हम WINDS को कंटिन्यू करेंगे। एंड प्रीवियस सेशन में मैंने आपको बताया था कि अगर एयर फ्लो करती है हमारी हॉरिजॉन्टल तो उसको हम क्या कहते हैं, WINDS कहते हैं। अगर एयर हमारी वर्टिकली फ्लो करती है तो हम उसको एयर करंट कहते हैं। देन हमने बहुत अच्छे से समझा कॉरियोलिस फोर्स क्या होती है और कॉरियोलिस फोर्स और प्रेशर ग्रेडियंट की वजह से जो विंड का फ्लो हमें या फिर उसका जो डायरेक्शन किस तरह से चेंज होते हुए दिखता है। देन हमने समझा कि WINDS की टाइप्स कितनी होती हैं, like as 3 types of wind होती हैं। एक परमानेंट विंड होती है और एक टेम्परेरी विंड होती है और एक लोकल विंड होती है, ठीक है जी। लोकल विंड हम आज कवर करेंगे। परमानेंट एंड टेम्परेरी हमने प्रीवियस सेशन में बहुत अच्छे से कवर किया था, ठीक है। अब परमानेंट विंड क्या होती है, जो अपना या इसको ऐसे कहो पूरा साल एक ही जैसा इसका प्रभाव देखने को मिलता है, don't change direction according to season, ठीक है जी। और इसको हमने फर्दर 3 पार्ट्स में क्लासीफाइड करा था, trade wind, westerly wind and polar wind. Then हमने टेम्परेरी विंड, इसको periodic wind and seasonal wind भी कहते हैं, ठीक है। Direction change according to season, temporary wind. और इसको भी हमने फर्दर 3 पार्ट्स में क्लासीफाइड करा था, माउंटेन विंड और साथ साथ land breeze, snow breeze and mountain breeze and valley breeze, ठीक है जी। और यहाँ पर आज हम कवर करेंगे local wind and jet stream. अब लोकल विंड भी फर्दर 2 पार्ट्स में क्लासीफाइड होती है। अगर हम इसकी डेफिनेशन समझें, ये WINDS बेसिकली ब्लो करती है इन अ सर्टेन एरिया, ठीक है। इसको हम 2 पार्ट्स में या 2 पार्ट्स में क्लासीफाइड करते हैं। एक है हमारी वार्म विंड और एक है कोल्ड विंड। तो चलिए सेशन को कंटिन्यू करते हैं। एंड आपने अगर प्रीवियस सेशन नहीं देखा तो इस सेशन के बाद देख लेना, ऐसा कुछ नहीं है जो आपको समझ ना आए, ठीक है। तो ये सेशन खत्म होते ही आप प्रीवियस सेशन जरूर देखना, वहाँ पर आपको डिटेल में समझ आएगा कि एक्चुअली में WINDS किस तरह से फ्लो करती हैं और प्रेशर ग्रेडियंट और कॉरियोलिस फोर्स का अफेक्ट किस तरह से आप आ, कि, देखने को मिलता है WINDS पर, ठीक है। चलिए अब लोकल WINDS मैंने आपको बताया कि लोकल WINDS क्या होती हैं, जो ब्लो करती हैं ओनली सर्टेन एरिया में। अब इसको हमने 2 पार्ट्स में डिवाइड करा, एक तो वार्म विंड है और एक है हमारी कोल्ड विंड। अब वार्म विंड क्या होती है, ये एक तरह की ड्राई विंड होती है, ठीक है। और ड्राई विंड होने की वजह से ये वाटर वेपर को ऑब्जर्व कर लेती है। अब वाटर वेपर को ऑब्जर्व करेगी तो यहाँ पर हमें क्या देखने को मिलेगा, रेनफॉल, ठीक है। तो रेनफॉल एक्टिविटी हमें देखने को मिलेगी जहां पर वार्म विंड फ्लो करेंगी, ठीक है जी। अब कोल्ड विंड में वाटर वेपर ऑब्जर्व नहीं करती, ठीक है जी, तो रेनफॉल की एक्टिविटी यहाँ पर नहीं बनेगी, ठीक है। बस इतना ही समझिए, बाकी हम डिस्कस करेंगे। लाइक है जैसे ये डायग्राम में आप देख रहे हो बहुत सारी कोल्ड विंड है, वार्म विंड है, इनको हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। चिनोक, नॉर्थर, नॉर्थ, फॉन, सिरोको, हार्मटन, खामसिन, ये हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। चलिए अब देखिए फॉन क्या है, या फिर इसको फॉन भी कहते हैं, कई बुक्स में इसको इस तरह से लिखा हो जाता है तो आप कंफ्यूज मत होना। जैसे डायग्राम में भी यहाँ पर इसकी स्पेलिंग ये है, ठीक है। चलिए अब देखिए फॉन जो है ये बेसिकली आपको देखने को मिलेगी अल्प्स माउंटेन में, स्विट्ज़रलैंड, फ्रांस, इटली वाले जोन में। और ये वहाँ का एटमॉस्फेयर मतलब बहुत ज़्यादा स्नो वाला एटमॉस्फेयर होता है। उस समय ये जब विंड फ्लो करती है तो मेल्टिंग होने लग जाती है स्नो में और बहुत ही प्लीजेंट सा मौसम कर देती है, ठीक है। और काफ़ी हेल्पफुल होती है एनिमल ग्रेजिंग के लिए और wheat sowing of wheat and ripening of grapes, ठीक है, काफ़ी हेल्पफुल रहती है और इसलिए बेनिफिशियल है जो वहाँ के फार्मर्स हैं या फिर इनको हम एक नाम देते हैं रेंचर्स के लिए, ठीक है। एंड स्विट्ज़रलैंड की वैली, वैली ऑफ स्विट्ज़रलैंड को हम क्या कहते हैं जब फॉरेन विंड चलती है, क्लाइमेटिक ओएसिस, ठीक है। ड्यूरिंग द विंटर सीजन इस विंड की वजह से हम इसको इस नाम से जानते हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखना। चलिए अब सेकंड हम डिस्कस करेंगे चिनोक। अब जो चिनोक है ये एक तरह की फॉहिन की तरह ही है या फॉहन की तरह है, ठीक है। और ये यूएसए और कनाडा में हमें देखने को मिलती है एंड ये भी बेनिफिशियल विंड है फॉर रेंचर्स, ठीक है। अब रेंचर्स जैसे कि मैंने आपको बताया फार्मर्स को ही कहते हैं। मान लो कि आपने एक बहुत बड़ा सा लैंड ले लिया और आप वहाँ पर फार्मिंग कर रहे हो तो उनको एक तरह से रेंचर्स कहा जाता है, ठीक है। और इसको स्नो ईटर भी कहा जाता है, स्नो ईटर। एंड क्वेश्चन आ जाता है समटाइम्स डायरेक्ट स्नो ईटर कौन सी विंड को कहते हैं हम, चिनोक को। एंड ये सारी की सारी हम वार्म विंड पढ़ रहे हैं, कोल्ड विंड जहाँ स्टार्ट होगी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। और जैसे कि beneficial to ranchers east of Rockies, Rockies mountains में हम ज़्यादा इसको देखते हैं। एंड इसका जो वर्ड रखा गया था ये किसके द्वारा रखा गया था, रेड इंडियंस के द्वारा। और रेड इंडियंस कहाँ रहते हैं, नॉर्थ अफ्रीका में, सॉरी नॉर्थ अमेरिका, अफ्रीका नहीं नॉर्थ अमेरिका, ठीक है। चलिए and ice melt and green grass sprouted यहाँ पर हमें देखने को मिलता है, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं सिरोको। सिरोको रिवर जो है ये आ, ये भी विंटर सीजन में हमें फ्लो होती हुई दिखती है और ये भी एक तरह से सेम सी ही आप कंसीडर करो सिरोको। और इसका प्रभाव हमें कहाँ देखने को मिलता है, देखिए Sirocco cause dusty dry condition along the northern coast of Africa, storms in Mediterranean Sea and cool wet weather in Europe, ठीक है। और इस सिरोको खैर इंजीरियस है एग्रीकल्चर और फ्रूट क्रॉप्स के लिए। बाकी हमने जो पढ़ी थी फॉन और चिनोक ये हेल्पफुल रहती हैं फार्मर्स के लिए या फिर एग्रीकल्चर फूड क्रॉप्स के लिए। और इसका मेनली इफेक्ट कहाँ देखने को मिलता है, इटली एंड स्पेन में, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट है हरमंटन। हरमंटन बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आपका डेफिनेटली बनता है। हरमंटन जो ये आ, आपकी विंड है ये सहारा डेजर्ट, इसको सहारा डेजर्ट के आसपास ये फ्लो होती है, या ऐसे समझो इसको, मैं आपको समझाता हूँ। देखिए गल्फ ऑफ गुनिया एक कंट्री है, आप सब जानते हैं, अफ्रीकन कंट्री है, ठीक है। अब यहाँ पर एक कोस्ट है, गुनिया कोस्ट, या फिर ऐसे समझ लो आप गुनियल कोस्ट, इसको हिंदी में गिनी कोस्ट भी कहते हैं, ठीक है। तो गुनिया कोस्टल एरिया में बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी हो जाती है, ऐसे समझो बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी है इस रीजन में। और ह्यूमिडिटी ज़्यादा होने की वजह से ऑब्वियसली ह्यूमिडिटी कब ज़्यादा होगी, टेम्परेचर जब ज़्यादा होगा। जैसे अपना यहाँ समझ लो कि इंडिया में नॉर्थ वाले साइड में जून के महीने में जो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा राइज करता है तो ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। अगर आपके घर में एसी वगैरह नहीं है तो कूलर हवा नहीं देते, है ना, और कूलर के आगे बैठते हैं तब भी हमें बहुत ज़्यादा स्वेट आ रहा होता है, वो ह्यूमिडिटी की वजह से होता है। और ह्यूमिडिटी इतनी ज़्यादा बढ़ जाती है कि यहाँ पर लोगों को बीमारियाँ लगने लग जाती हैं। और जैसी ही विंड चलती है, हरमंटन विंड, और हरमंटन विंड चलने की वजह से ये आ, क्या कहते हैं, रेनफॉल करवाती है। और जब रेनफॉल करवाती है और इससे काफ़ी रिलीफ मिलता है, ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर बहुत हमें कम हो जाता है इस रेनफॉल होने की वजह से, ठीक है। और यहाँ पर जितनी भी बीमारियाँ आ जाती हैं वो कहीं ना कहीं ख़त्म होती दिखती हैं, और इसी वजह से इसको डॉक्टर विंड भी कहते हैं, ठीक है। ये ध्यान रखना कि डॉक्टर विंड क्यों कहते हैं इसको, क्योंकि ये वाले रीजन में ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर ज़्यादा बढ़ने की वजह से ऑब्वियसली यहाँ पर भी जब लू चलती है, हमारे इंडिया में लू कहते हैं, तो बहुत ज़्यादा बीमारियाँ लग जाती हैं, डिहाइड्रेशन की कमी हो जाती है और एक हीट स्ट्रोक देखने को मिलता है या फिर सन स्ट्रोक आप कह सकते हो। बहुत ज़्यादा हम लोग उससे अफेक्ट होते हैं, अगर हम बाहर जाते हैं तो हम लोग चक्कर खा के गिर जाते हैं, हाई टेम्परेचर हो जाता है, ठीक है। यही कुछ एक्टिविटीज़ यहाँ पर देखने को मिलती हैं, ठीक है। और ये काफ़ी रिलीफ देती है जब भी ये विंड चलती है, ठीक है। कहाँ से चलती है? Western in the part of Sahara desert are called harmattan, ठीक है। Eastern to east to west in the part of Sahara desert. चलिए उसके बाद आ, कुछ डिटेल में नहीं हम पढ़ेंगे, जस्ट हम ओवरव्यू लेंगे। जैसे ब्रिक वेल्डर है, ये कभी पूछा नहीं गया, जस्ट फॉर आप नॉलेज याद रखना कि ऑस्ट्रेलिया में विंड चलती हैं एंड नॉर्वेस्टर ये न्यूजीलैंड में चलती हैं, ठीक है जी। ये इंपॉर्टेंट है सेंटा एना। अब जो सेंटा एना ये dry and warm local wind है, ये आपको कैलिफोर्निया या फिर आप ऐसे समझो वेस्टर्न पार्ट ऑफ यूएसए में फ्लो होती हुई दिखेंगी, ठीक है। मैं आपको मैप में अगर दिखाऊँ, यहाँ पर नहीं बना हुआ सेंटा, ये ये वाला पार्ट है जो, ठीक है, यहाँ पर फ्लो होती दिखती है, ठीक है जी। Santa Ana wind so dry and warm that they pose a great danger to California, ठीक है, डेंजरस विंड है। और चलिए उसके बाद ब्लैक रोलर विंड, ये कहाँ पर हमें देखने को मिलती है? नॉर्थन अमेरिका में, योमा, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये आया हुआ है आपके एग्जाम में, ये आपको जापान में फ्लो होती दिखती है, सेम सेम सिमिलर सी है सेंटा आना की तरह। उसके बाद टेम्पोरल, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, जस्ट फॉर नॉलेज आपको पता होना चाहिए। सेंट्रल अमेरिका में फ्लो होती है। सीमोम, ये इंपॉर्टेंट है, सीमोम जो विंड है ये आपको कहाँ पर फ्लो होती दिखेंगी? ईरान वाले रीजन में। इसका क्वेश्चन आता है तो आपने मोस्ट प्रायोरिटी देनी है ईरान को, ठीक है। This is the warm and dry wind blowing in Israel. अच्छा, आपसे क्वेश्चन ये नहीं पूछा जाएगा कि ये डेंजरस है या फिर हमारे लिए बेनिफिशियल है। क्वेश्चन सिर्फ ये आएगा कि कौन से एरिया में फ्लो होती है। अगर लाइक एज जैसे डॉक्टर विंड आ जाएगा तो अगर कोई स्पेसिफिक सा उसका, अ, कोई पॉइंट निकल कर आ रहा है वो आपको याद रखना है, लोकेशन याद रखनी है, ये नहीं आपको याद रखना कि बेनिफिशियल है या फिर हार्मफुल है, ठीक है। ऐसे क्वेश्चंस कभी भी नहीं आए। और this is the warm and dry wind blowing in the Israel, Syria, Sahara and Arabian desert. Mainly आप यहाँ पर ईरान ही याद रखिए। उसके बाद इसको, अ, सिमोम वर्ड, अरेबिक वर्ड से, अ, दिया गया है, इसका मीनिंग पॉइजन विंड होता है, ठीक है जी। आप पॉइजन विंड आप समझ सकते हो, ये भी काफ़ी हीट स्ट्रीक या फिर सन स्ट्रीक, अ, सन स्ट्रोक लेकर आती है, ठीक है। जैसे लाइक एस हमारे, अ, देश में जब लू फ्लो करती है। और उसके बाद शामाल है, शामाल जो है ये, अ, इराक वाले रीजन में फ्लो होती दिखती है, ठीक है, सिमिलर सी है सिमोम के। और उसके बाद एक है सिस्तान, ये आपको ईरान में ही फ्लो होती दिखेगी। हाबूब है, ये सेंट्रल या फिर आप ऐसे समझो सुदान वाले एरिया में फ्लो होती दिखेगी, ठीक है। उसके बाद काराबुरम है, काराबुरम ये आपको सेंट्रल एशिया, ये है सेंट्रल एशिया, ठीक है जी। काराबुरन ये नहीं है, हाबूब आपको सुदान वाले एरिया में फ्लो होती दिखेगी और कारबुरन सेंट्रल एशिया में, ठीक है। वैसे इंपॉर्टेंट नहीं है, इंपॉर्टेंट ये है आपकी, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। कोयम्बंग ये भी कभी नहीं पूछी गई, लेकिन फिर भी आपको याद रखना है, this wind similar is found blowing in a Java Indonesia, ये आप पढ़ सकते हो, ठीक है। तंबाकू क्रॉप्स के लिए हार्मफुल है, ये क्वेश्चन भी आया हुआ है, ठीक है। अब जो क्वेश्चन आया हुआ है वो मैं आपको बताता चलूँगा, ठीक है। अब देखिए कामसिन, ये इंपॉर्टेंट है, कामसिन ये भी पूछा हुआ है आपसे। अब this are warm and dry dusty and ये कहाँ पर फ्लो होती है? इजिप्ट और अरेबिया, ठीक है। उसके बाद लू तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है ही, क्योंकि हमारे इंडिया में, अ, जो नॉर्थ वाला पार्ट है इंडिया का, वहाँ पर बेसिकली फ्लो होता है इसका ज़्यादा। अब देखिए लू से क्वेश्चन किस तरह से पूछे जाते हैं, सम, सम, सबसे पहले तो आपको यही पता होना चाहिए कि कहाँ पर फ्लो होती है। एक तो हमारा जो, अ, नॉर्थ इंडिया वाला पार्ट है, ठीक है, और पाकिस्तान में। एंड जो लू है ये, अ, बेसिकली इसका मेनली हमें कब देखने को मिलता है, मई और जून में। यहाँ पर आप मार्च टू जून कर लेना, ठीक है। वैसे मई और जून में मेनली इसका प्रभाव हमें देखने को मिलता है। अब क्या होता है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है लू की वजह से, एंड टेम्परेचर बढ़ता है तो obviously dry and warm wind यहाँ पर फ्लो होती हैं और भयंकर वाला यहाँ पर हमें देखने को मिलता है, ह्यूमिडिटी बढ़ जाती है और ह्यूमिडिटी बढ़ने की वजह से स्टॉर्म रेनफॉल होता है, और स्टॉर्म रेनफॉल होगा तो आपने एक वर्ड सुना होगा काल बैसाख मंथ है ना, काल बैसाख मंथ हमारे इंडिया में बहुत ज़्यादा बोला जाता है कि जो फार्मर्स होते हैं वो बोलते हैं कि लू के बाद जब वर्षा होती है तो कहीं ना कहीं वो सारी की सारी क्रॉप्स को बढ़ा देती है, ठीक है, और काफ़ी नुकसान होता है फार्मर्स का, इसलिए इसको कहा जाता है काल बैसाख के महीने में जो चलने वाली वर्षा होती है वो लू की वजह से ही चलती है। और इसको स्टॉर्म रेनफॉल भी कहते हैं या फिर हाई ह्यूमिडिटी की होने की वजह से रेनफॉल होती है। और ये लू की वजह से डिहाइड्रेशन हो जाता है और काफ़ी हाई फीवर हो जाता है और काफ़ी लोगों की इससे डेथ भी हो जाती है और हमारे इंडिया में काफ़ी कुछ इसका प्रभाव देखने को मिलता है। चलिए अभी खैर सीज़न भी है लू का। उसके बाद है बोरा, यहाँ से आपकी स्टार्ट हो जाती है सारी की सारी कोल्ड विंड, ठीक है जी। अब देखिए बोरा जो है ये बेसिकली कहाँ पर फ्लो होती है आपकी, एड्रियाटिक सी में। ये आपको जो सी वाले जो टॉपिक होंगे उसमें मैं आपको बताऊंगा एड्रियाटिक सी कहाँ पर है, ठीक है। अभी के लिए जस्ट आप समझिए कि एरिया आपको याद रखना है कि एड्रियाटिक सी में और मेनली स्पेन और युगोस्लाविया में ही इसका फ्लो होता हुआ दिखता है, ठीक है जी। और कोल्ड विंड की मैंने आपको बात बताई थी कि वाटर वेपर को ऑब्जर्व नहीं करती। बिल्जार्ड जो है ये violently stormy cold polar wind है जो जिसका प्रभाव हमें कहाँ देखने को मिलता है, यूएसए एंड कनाडा में। उसके बाद नॉर्थ है ये आपको सेंट्रल अमेरिका में या जो हमारा northern in the southern USA. अब इसको आप किस तरह से डिफाइन करोगे मैप में देखिए, ये मान लीजिए साउथ अमेरिका है, उसका नॉर्थन वाले पार्ट में ये फ्लो होती दिखेंगे, ठीक है जी। देन है आपकी पेम्पेरो, ये इंपॉर्टेंट है पेम्पेरो, पेम्पेरो, और ये कोल्डर विंड कहाँ पर चलती है, साउथ अमेरिका में, ठीक है जी, मेनली अर्जेंटीना में। यहाँ पर मैं लिख भी देता हूँ, ये डायरेक्टली आपसे कंट्रीज पूछी जाएंगी। उसके बाद ग्रेगल, ये इंपॉर्टेंट नहीं है, ये आपको साउथर्न यूरोप में फ्लो होती दिखेंगी, ठीक है जी। जुरान, ये भी इंपॉर्टेंट नहीं है बट चलिए फिर भी पढ़ लीजिए। माउंटेन्स, जो स्विट्ज़रलैंड के माउंटेन्स हैं वहाँ पर और इटली वाले रीजन में फ्लो होती दिखती हैं और मेनली नाइट में फ्लो होती हैं, ठीक है। उसके बाद पूना, ये आपको एंडीज रीजन, जो एंडीज माउंटेन वाला पार्ट है, यहाँ पर फ्लो होती दिखती हैं, ठीक है जी। उसके बाद पोनाट है, ये आपको मेडिटेरियन रीजन कॉरिस्का कोस्ट में फ्लो होती दिखती है, ये भी खैर इंपॉर्टेंट नहीं है। विरासन, ये मैंने सारी आपको इसलिए डिफाइन कर दी क्योंकि आपको थोड़ी सी नॉलेज होनी चाहिए, जो इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको साथ साथ बता रहा हूँ, ठीक है। पेरू और चिल वाले रीजन में फ्लो होती दिखती हैं, ठीक है। उसके बाद बस्टर जो है ये आपको ऑस्ट्रेलिया वाले रीजन में फ्लो होती दिखती हैं एंड फ्रांस एंड स्विट्ज़रलैंड में बाईस फ्लो होती दिखती हैं, ठीक है जी। उसके बाद ये इंपॉर्टेंट है दोनों की दोनों। पापागायो, ये पापागायो ये बेसिकली मैक्सिको वाले रीजन में फ्लो होती हैं, ठीक है। और एक जो ये लेवेंटर है ये एक ऐसी विंड है, इसको आप ना वार्म विंड ही कंसीडर करो, ठीक है, सितंबर और अक्टूबर के मंथ चलती है ये, एक तरह की वार्म विंड ही इसको कंसीडर करो आप, ठीक है। और ये मेडिटेरियन सी में, मेडिटेरियन सी के आसपास फ्लो होती दिखती हैं, strongly eastern and most damp wind southern Spain and state of Gibraltar, ठीक है जी। एंड आपको बाकी याद रखनी है, एक हमने आई थिंक शायद पढ़ी है, देख लेना एक बार। बोरा विंड ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कोल्ड विंड है, ये आपको स्पेन और इटली में ही फ्लो होता हुआ दिखता है इसको। बाकी ऑलमोस्ट हमने सारी कवर कर ली। ये रिबोरा स्टार्टिंग में हमने कवर करा था स्पेन और यूगोस्लाविया, इसको स्पेन एंड इटली, ठीक है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये पूछा जाता है। चलिए अब हम कवर करेंगे जेट स्ट्रीम। देखिए जेट स्ट्रीम से बहुत क्वेश्चन बनते हैं, इसको ध्यान से समझिएगा जेट स्ट्रीम को। देखिए जेट स्ट्रीम एक हमारा जो आ, हमने नेक्स्ट जो हम चैप्टर करेंगे क्लाइमेट वाला करेंगे, ठीक है। क्लाइमेट से पहले मैं आपको थोड़ा सा टेम्परेचर के बारे में बताऊंगा, ठीक है, क्योंकि टेम्परेचर के बारे में हमें काफ़ी नॉलेज होनी चाहिए, तभी हम रेनफॉल वाला जो हमारा सेशन रहेगा उसको हम अच्छे से समझ पाएंगे, ठीक है। तो एक बार थोड़ा सा टेम्परेचर के बारे में डिस्कस करेंगे, देन हम रेनफॉल रेनफॉल को भी हम कवर करेंगे टू पार्ट्स में, ठीक है। चलिए जेट स्ट्रीम क्या होती है? जेट स्ट्रीम जो एक तरह की विंड है जो ब्लो करती है हाई वेलोसिटी पर नियर ट्रोपोपॉज पे। अब ये हमने एटमॉस्फेयर की जब लेयर डिस्कस करी तो मैंने आपको बताया था फाइव लेयर्स होती हैं एटमॉस्फेयर की। फर्स्ट होती है ट्रोपोस्फेयर, ट्रोपोस्फेयर जहाँ पर ख़त्म होती है उसको क्या कहते हैं हम, ट्रोपोपॉज कहते हैं, ठीक है। उसके बाद स्ट्रेटोस स्ट्रेटोस्फेयर, फिर हमारी मेसोस्फीयर, फिर हेक्सोस्फीयर, ठीक है। ये हमने डिस्कस किया था, या फिर बीच में आप आयनस्फीयर फिर हेक्सोस्फीयर लगा सकते हो, ठीक है, या फिर एक ही उसको थर्मोस्फीयर, एक ही बात एक ही बात है अगर आप कंसीडर करना चाहो तो, ठीक है। मेनली जो हमारी ट्रोपोस्फीयर का जहाँ पर ख़त्म होती है इसको हम ट्रोपोपॉज कहते हैं, ठीक है। अब ये जो जेट स्ट्रीम है ये एक्टिव कहाँ पर, कहाँ से कहाँ तक होती है, ऐसे समझ लो एट टू इलेवन किलोमीटर तक। मेनली हम यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं जेट स्ट्रीम को। एट टू इलेवन किलोमीटर तक इनका प्रभाव हमें देखने को मिलता है। इनको अपर ट्रोपोस्फेयर विंड भी कहते हैं, ठीक है, अपर ट्रोपोस्फेयर विंड। एंड ये फ्लो कैसे करती है, हॉरिजॉन्टल, ठीक है, ये ध्यान रखना, फ्लो कैसे करती है, हॉरिजॉन्टल। अब मैंने आपको प्रीवियस सेशन में बताया था हॉरिजॉन्टल जब फ्लो करती है, लाइक एस मान लो ये हमारी अर्थ है, ठीक है, और ये है इक्वेटर। अब इक्वेटर क्या है, इक्वेटर पे टेम्परेचर बहुत कम होता है। चलिए हम ज़्यादा डिटेल में नहीं जाएंगे, मैं जस्ट आपको आइडिया देता हूँ। देखिए ये है हमारा इक्वेटर, अब ये है हमारा नॉर्थन हेमिस्फीयर और ये है हमारा साउथर्न हेमिस्फीयर। अब यहाँ पर हॉरिजॉन्टल फ्लो कर रही है, ठीक है, लेकिन एयर हमारी जब ऊपर की ओर जाती है तो ऊपर की ओर जाने से विंड की जो डायरेक्शन है वो चेंज कौन करती है, कोरियोलिस फोर्स और प्रेशर ग्रेडियंट। मेनली जो विंड हमारी high pressure to low pressure move होती है वो किसकी वजह से होती है, प्रेशर ग्रेडियंट की वजह से, और कोरियोलिस फोर्स की वजह से वो डिफेक्ट हो जाती हैं, ठीक है, मतलब अपने आ, ऐसे समझ लो डायरेक्शन को चेंज कर लेती हैं, ठीक है, इस तरह से समझो। लेकिन वेलोसिटी में ऐसा कोई चेंज नहीं देखने को मिलता है, हमने प्रीवियस सेशन में बहुत अच्छे से कवर किया था। अब इसकी जो डायरेक्शन है जेट स्ट्रीम की वो हमें किस तरह से देखने को मिलती है, वेस्ट टू ईस्ट, और ये वेस्ट टू ईस्ट डायरेक्शन किसकी वजह से होती है? कोरियोलिस फोर्स और प्रेशर ग्रेडियंट की वजह से, ठीक है। एंड uh, देखिए यहाँ पर अगर हम समझें कि जो विंड है ये ट्रोपोस्फेयर विंड में जो फ्लो कर रही है eight to ten, eight to eleven kilometre हमने समझा कि उसके ऊपर ऊपर फ्लो करती हैं और बहुत ही हाईली स्पीड पे फ्लो करती हैं, minimum 150 kilometre per hour, maximum आप 320 किलोमीटर पर आवर कंसिडर कर सकते हो। अब ये इतनी हाई स्पीड पे जब फ्लो करती हैं तो इसका मेनली रीज़न क्या है? देखो अब अगर हम अपने सरफेस पे बात करें, सरफेस पे बहुत सारे डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, ऑब्स्टेकल्स होते हैं, फ्रिक्शन होता है, डेट्स वाई जो एयर है या विंड है वो इतनी तेज़ी से फ्लो नहीं कर पाती। लेकिन अगर हम बात करें eight to eleven kilometre above, यहाँ पर कहीं ना कहीं हम देखते हैं कि जो विंड का फ्लो है, स्पीड है, वो ज़्यादा हो जाती है क्योंकि डस्ट पार्टिकल्स इतने नहीं होते, ठीक है। तो आप अगर आपको रीज़न भी देखो, रीज़न हर चीज़ का पता होना चाहिए और रीज़न कई बार पूछ भी लिया जाता है, क्वेश्चन इस तरह से एग्जामिनर आपसे पुट करे तो आपको पता होना चाहिए कि रीज़न एक्चुअली में क्या है, ठीक है। क्योंकि डस्ट पार्टिकल ज़्यादा नहीं होंगी, डेट्स वाई इसकी स्पीड क्या हो जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है। और यहाँ पर देखिए मेनली जेट स्ट्रीम हमारे को कहाँ पर फाउंड होती है, नॉर्थन हेमिस्फीयर पे, साउथर्न हेमिस्फीयर पे फाउंड होती है, ओनली साउथ पोल पे। अब साउथ पोल तो आप लोग समझते हो ना, ये क्या है, नॉर्थ पोल है और ये क्या है, साउथ पोल है, ठीक है जी। और <clears throat> अच्छा, रोजबी वेव्स क्या होती है मैं आपको बताता हूँ, इसको रोजबी वेव्स क्यों कहते हैं। ये एक्चुअली साइंटिस्ट के नाम है जिन्होंने जेट स्ट्रीम को बेसिकली फाउंड किया था, ठीक है। बट इसको, इसका एक फैक्ट है, इसको मैं अभी आपको बताता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर अगर हम देखें, चलिए नेक्स्ट चलते हैं। अब इसको अगर हम फोर पार्ट्स में डिवाइड करते हैं जेट स्ट्रीम को, यहाँ पर अगर हम समझें पोलर नाइट जेट स्ट्रीम किसको कहा जाता है, जो कितने लैटिट्यूड पर होती है, 60 डिग्री लैटिट्यूड पर। बहुत हेमिस्फीयर पे हमें देखने को मिलती है, नॉर्थ हेमिस्फीयर पे भी, साउथ हेमिस्फीयर। अब देखिए प्रीवियस सेशन अच्छे से देख लेना, आपको समझ में आ जाएगा 60 हेमिस्फीयर क्या होता है। लाइक एज आपको पता ही होगा, ये इक्वेटर हमारा जीरो, जीरो डिग्री पे होता है। एंड देन हाँ, अगर हम इसके ठीक पैरेलल ऊपर ड्रॉ करें ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये कितने डिग्री पे होता है, 23 हाफ पर, है ना, उसके ऊपर 66 हाफ पर जिसको हम आर्टिक सर्कल, तो उसके ठीक नीचे लगा लो 60 डिग्री, ठीक है, और इधर से भी ऐसे 60 डिग्री लगा लो। तो यहाँ पर mainly polar night jet stream flow होती हुई दिखती है, ठीक है। उसके बाद पोलर फ्रंट जेट स्ट्रीम अगर हम बात करें, they are found over the zone between 30 degree से लेकर 70 degree north latitude at the height of 9 to 12 kilometre, ठीक है। और यहाँ पर हमें average steam, sorry average velocity क्या देखने को मिलती है, 150 टू 300 किलोमीटर पर आवर, और एवरेज प्रेशर 200 से लेकर 300 मिली बार, एम बी बोले तो मिली बार, ठीक है जी। और इसको अच्छा चलिए मैं यहाँ आपको बता ही देता हूँ, जो स्वीडिश साइंटिस्ट थे रोजबी, जिन्होंने बेसिकली ये जेट स्ट्रीम को डिस्कवर करा था। अब इसको रोजबी वेव्स क्यों कहा जाता है, यहाँ डायग्राम पे समझो। देखो यहाँ पर आपको एक मिनेंड्रिंग देखने को मिल रहा है, मतलब इस तरह से फ्लो होती हुई दिख रही है, इसी को एक तरह से हम रोजबी फ्लो कहते हैं। This the meandering jet stream are called Rossby waves, ठीक है। ये आपको इस तरह से ऐसे देखने को मिल रही है ना, इसको एक तरह के हम रोजबी वेव्स कहते हैं। उसके बाद थर्ड अगर हम समझें सब ट्रॉपिकल वेस्टर्ली जेट स्ट्रीम, वैसे इसको मैं आपको बताऊंगा जब इंडियन GEOGRAPHY में मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगा मानसून के बारे में, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस के बारे में, क्योंकि ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है इंडियन GEOGRAPHY के पॉइंट ऑफ व्यू से, हमको डिटेल में समझना पड़ेगा। पर चलिए यहाँ पर भी हम थोड़ा सा कवर कर लेते हैं। अब देखिए ये हमारे को कहाँ पर फाउंड होती दिखती है, ट्वेंटी डिग्री से लेकर thirty five degree north latitude पर, और इसकी हाइट कितनी होती है, टेन टू फोर्टीन किलोमीटर। और अगर हम एवरेज वेलोसिटी की बात करें तो सबसे ज़्यादा इसी की होती है, थ्री फोर्टी से लेकर three eighty five kilometre per hour. और एवरेज प्रेशर कितना होता है, टू हंड्रेड से लेकर थ्री हंड्रेड मिली बार, ठीक है। और मेन रीज़न अगर हम देखें, देखो rising through the convection in the equator zone of troposphere. Convection तो आप लोग समझते हैं ना, टेम्परेचर का कन्वेक्शन को मैं बहुत अच्छे से डिटेल में समझा चुका हूँ, ठीक है। उसके बाद देखिए आप ना विंड वाला जब सेशन कवर करोगे मॉड्यूल थर्टीन, मॉड्यूल थर्टीन से पहले आप एटमॉस्फेरिक प्रेशर जरूर देखना, ठीक है। एटमॉस्फेरिक प्रेशर में हमने बहुत अच्छे से कवर करा था कि टेम्परेचर राइज क्यों होता है इक्वेटोरियल जोन में, क्योंकि हीट बहुत ज़्यादा हो जाती है और हीट ज़्यादा होने की वजह से टेम्परेचर राइज करता है, और जैसे जैसे टेम्परेचर राइज करेगा फिर एक डिग्री आएगी थर्टी डिग्री के आसपास, वहाँ पर हाई प्रेशर हो जाएगा, फिर हाई प्रेशर से लो प्रेशर मूव करता है ड्यू टू प्रेशर ग्रेडियंट। ये मैं आपको ऑलरेडी बहुत अच्छे से कवर करवा चुका हूँ, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पर ये जो जेट स्ट्रीम है ये रिस्पॉन्सिबल होता है किस, किस किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, वेस्टर्न डिस्टर्बेंस टू इंडिया। और वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की वजह से क्या होता है, दिसंबर के महीने में जो हमारा वेस्टर्न वाला पार्ट है, इंडिया का वेस्टर्न वाला पार्ट है, वहाँ पर हमें काफ़ी भयंकर वाली रेनफॉल होती हुई दिखती है, ठीक है। और उसके बाद ट्रॉपिकल ईस्टर्ली जेट स्ट्रीम अगर हम समझे, देखिए यहाँ पर आपका ये कहाँ पर हमें फाउंड होती दिखती है, एट डिग्री नॉर्थ से लेकर थर्टी फाइव डिग्री नॉर्थ तक, और ये कहाँ पर होती है, नॉर्थन हेमिस्फीयर इन समर, ठीक है। अगर हम इस jet this jet originate in zone hundred to one fifty millibar pressure, ठीक है, और हाइट कितना होता है इसका, फोर्टीन टू सिक्सटीन किलोमीटर। और ये किस लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, जो मानसून आता है हमारे इंडिया में, ठीक है, उसके लिए ये रिस्पॉन्सिबल होता है। बाकी हम इसको डिटेल में समझेंगे, वहाँ पर मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा tropical easterly jet storm proper diagram के थ्रू। कुछ इंडियन GEOGRAPHY में के लिए हम छोड़ देते हैं, ठीक है। अभी हमने जस्ट इसको ओवरव्यू इसलिए समझा क्योंकि टॉपिक को हम थोड़ा सा तो समझें तभी हमारे को जेट स्ट्रीम कवर होगा, ठीक है। और प्रीवियस सेशन में भी मैंने इसलिए आपको मानसून वाला थोड़ा सा पार्ट बता दिया था, ठीक है। बाकी हम डिटेल में समझेंगे इंडियन GEOGRAPHY में, ठीक है। चलिए, होपफुली आपको ये सेशन अच्छा लगा, अच्छा लगा होगा। और आपके अगर कोई भी डाउट होगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में पोस्ट जरूर करिएगा। थैंक यू सो मच। और <clears throat> जितने भी टॉपिक्स हम कवर कर रहे हैं GEOGRAPHY के, उनके क्वेश्चंस ज़रूर लगाइए, ठीक है। कोई भी आपके पास ऑब्जेक्टिव बुक हो, किरण की हो या फिर लूसेंट की हो, अरिहंत की हो, कोई भी बुक हो आपके पास, वहाँ से आप क्वेश्चन ज़रूर लगाइए। एक आपको आइडिया हो जाएगा कि जितना हम पढ़ रहे हैं एक्चुअली में आप लोग वो क्वेश्चंस देख पा रहे हो कि नहीं देख पा रहे। और क्वेश्चंस लगाने का एक मेन हमारा ये भी होता है कि हम लोग रिवाइज़ कर पाते हैं अच्छे से, ठीक है। और आ, ये सेशन देखने के बाद क्वेश्चंस को लगाना एक आपके लिए मतलब ऐसा हो जाएगा कि आपने टॉपिक को अपने एंड पर अच्छे से कर लिया, ठीक है। चलिए, थैंक यू सो मच।